कोरोना वारिस के चलते लगाए गए लॉकडाउन ने जैसे आहम जीमत को पूरी तरीकी से ठब कर दिया था सब चीजें जैसे ठम सी गई थी और हर चीज पर हर जगा रोक लगा दे गई थी पुरे भारत में लॉकडाउन के चलते मार्च से ही सिनेमा घरों में भी पाबंदी लगा दे गई थी जिसके बाद से लोगों को इंतजार था कि आखिर सिनेमा हॉल कब खुलेंगे और आज सब का ये इंतजार खत्म होने वाला है आपको बता दे कि आज से अनलॉक फाइब लगने जा रहा है जिसके अंतरगा सिनेमा घर स्विमिन पूल खोलने की अजाज़त दे रही है आपको बता दे कि सिनेमा घरों के खुलते ही विवेक और रोय की स्टारर पिये मूदी की बायोपिक को एक बार फिर रिलीस किया जाएगा इसके साथी अनलॉक फाइब में सावधानी बरतने के साथ और कुछ गाइडलाइन्स सूशना एवं प्रसारन मंत्राले द्वारा जारी की गई है जिनका उप्योग किया जाना अनिवारी है इन गाइडलाइन्स का सकती से बालन नहीं किया गया तो IPC और टिजास्तर मेनेजमेंट के तहट एक्शन लिया जाएगा केंदरे जो नियम जारी किये हैं उनके नुसाथ सिनेमा हॉल में एक की बाद एक सीट खाली रहेगी हॉल की पूरी श्यमता के 50 फीसदी दर्शक ही अंदर आ सकेंगे सिनेमा हॉल में प्रवेश कने वालों को हमेशे मास्क पहनना पड़ेगा अंदर वेंटिलेशन की उचत व्यवस्ता जरूरी है साथ ही AC का तापमान 30 डिग्री से उपर रखना होगा आप देख रहे हैं घमासान.com और भी नियोज अबडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चानल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बैल आइकन को प्रेस करें